Yaskawa की VFD का एक एरर कोड है O H one overheat one heat sink overheat. The temperature of heatsink has exceed ten degree plus default value L eight dash zero two. ठीक है, एक्चुअल में होता क्या है, जो VFD होती है हमारी, उसमें एक Heatsink लगा होता है और Heatsink क्या करता है, जो हमारे कंट्रोल कार्ड से हीट जनरेट होती है ना, उसको ऑब्जर्व करता है और उसको एग्जॉस्ट करता है, मतलब उससे कंट्रोल कार्ड की वर्किंग पे कोई इफेक्ट नहीं आने देता। Heatsink में एक टेम्परेचर सेंसर लगा होता है, जो VFD का कंट्रोलर होता है उसको सिग्नल भेजता है कि अभी इसका टेम्परेचर कितना है VFD का। तो अभी क्या है, वो 10 डिग्री ज़्यादा हो गया है जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट की होती है। And I think default value sixty या सेवेंटी डिग्री का होता है, सिक्सटी डिग्री I think, या या fifty, I am not sure. ठीक है, वो it's depends on VFD make, अलग अलग होता है सबका। ठीक है, तो इसके कई सारे रीज़न हो सकते हैं कि तो हमारी जो VFD है ना, वो एक ऐसे एनवायरनमेंट में लगी है जहाँ पे हीट ज़्यादा जनरेट हो रही है। दूसरा क्या है, VFD का जो एम्बिएंट कैबिनेट होता है, मतलब जिस बॉक्स के अंदर लगी है, उसमें कोई एग्जॉस्ट फ़ैन वगैरह नहीं है, उसकी वजह से भी ये हो सकता है कि अगर फ़ैन जो चलता है वो उसी हॉट एयर को ही सर्कुलेट करता रहता है और वो जो गर्म हवा है ना, वो धीरे धीरे इतनी गर्म हो जाती है कि वो टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है। तीसरा रीज़न इसमें क्या हो सकता है, एक फ़ैन लगा होता है जो फ़ैन VFD को अंदर एम्बिएंट को कूलिंग करता है, मतलब एक ठंडी फ्रेश एयर देता है, ठंडी हवा, और दूसरी साइड से वो निकल जाती है, तो टेम्परेचर मेंटेन रहता है। तो वो जो फ़ैन है ना, वो ख़राब हो गया है, ठीक है, तो ये रीज़न हो सकता है, ठीक। और मैक्सिमम चांसेस यही है, ठीक है। और क्या एक एक बारी क्या हो सकता है कि लोड जो है ना बहुत ज़्यादा है, मतलब मोटर पे काफ़ी लोड है, ठीक है, और वो कंटिन्यूसली ट्वेंटी फोर बाई सेवन चल रही है, ठीक है, तो ये ये रीज़न हो सकता है, ठीक है। और आ, जो control current following to current circuit terminal V plus exceed tolerance level, ठीक है, check current level of the terminal and set the current to control terminal to be twenty milli ampere और लेस। एक बारी कई बारी क्या होता है, जो हमारा uh, जो कंट्रोल सर्किट है, ठीक है, उस पर ना ट्वेंटी फोर वोल्ट से ज़्यादा प्लस मतलब एक्सीड हो जा रहा है, ठीक है। तो चलिए, तो ये कई सारे रीज़न होते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि Solution क्या है। आप इन चीज़ों को देख लीजिए कि अगर एम्बिएंट है तो वहाँ पे कुछ फ़ैन लगा दीजिए, ठीक है। और अगर कहीं ऐसी जगह पे VFD लगी है जहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब टेम्परेचर अपने आप ऑटोमेटिकली जनरेट हो रहा है एनवायरनमेंट से, तो आप उस VFD की लोकेशन रिप्लेस कर लीजिए। तीन चार काम कर सकते हैं। और आप ना एक बारी VFD को ब्लोअर से पूरा क्लीन कर दीजिए, अंदर से ब्लोअर चला के पूरा क्लीन प्रॉपर आप क्लीन कर लेंगे तो उससे होता क्या है, जब अंदर की क्लीनिंग हो जाती है तो VFD का जो फ़ैन होता है, फ़ैन से जो फ्रेश एयर होती है वो प्रॉपर वर्क करना शुरू कर देती है, वो डायरेक्ट कार्ड से टच होती है और Heatsink से टच होती है, ठीक है। तो आप एक वीएफडी से एक तो ब्लोअर से क्लीन कर दिए, एक दूसरा कोई अलग से एक्सटर्नल फ़ैन लगा के आप वहाँ पे टेम्परेचर क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। या तो फ़ैन रिप्लेस होगा अगर फ़ैन फॉल्टी है तो, या फिर एक एक्सटर्नल फ़ैन लगा दीजिए जो वीएफडी पे हवा जा रही हो, जिससे एयर जा रही हो, तो then it should be replaced and problem will be solve hope so. तो चलिए ठीक है, आई थिंक नाउ अभी आपको समझ आ गया होगा।
रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे मेल कर सकते हैं aldomindia at the rate Gmail dot com पर। एक बुक का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसको परचेज करके पढ़ सकते हैं। ऑटोमेशन की बुक है जो।